Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Anil और ECMAScript की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे Exponentiation Operator की। सो, कुछ लोग इसको Exponential Operator भी कहते हैं, दोनों ही टर्म यूज़ कर सकते हो बिकॉज Exponentiation बोलना थोड़ा सा हार्ड भी पड़ता है, राइट। सो बात करते हैं सबसे पहले इस वीडियो के पॉइंट्स की। इसको यूज़ कैसे करते हैं? इसको यूज़ करते हैं हम डबल स्टार के लिए, डबल स्टार के साथ में। अच्छा, इसकी हमें ज़रूरत कहाँ पड़ती है? देखो, जब भी हमें किसी चीज़ की पावर डिफाइन करनी होती है ना, तब यूज़ करते हैं। लेट से कि मैं थ्री इंटू टू कर दूंगा, राइट, तो सीधी सी बात है उसका आंसर आने वाला है सिक्स, क्योंकि मैंने तीन को दो से मल्टीप्लाई करा, राइट। मैं आपको यहाँ पे करके दिखाता हूँ एक बार के लिए, मैं आपको कंप्लीट एग्जाम्पल भी दिखाऊंगा, बट सबसे पहले आपको करके दिखा देता हूँ ताकि आपको ईजिली समझ में आ जाए, राइट। यहाँ पे भी आप कोड कर सकते हो। अब मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे टू इंटू थ्री करके दिखाता हूँ आपको, राइट। तो इसका रिजल्ट आ गया सिक्स, जो कि ऑब्वियसली आना भी था। अगर मैं करता हूँ टू इंटू इंटू थ्री, देन इसका रिजल्ट आएगा एट, बिकॉज ये इसकी पावर मेंशन हो गई। आपने बचपन में स्कूल में देखा होगा, एक मैं आपको कुछ फोटो निकाल के दिखाने की कोशिश करता हूँ, अगर मुझे कुछ मिलता है तो। आ, ये शायद फोटो ठीक रहेगी, राइट। इस तरीके से हम पावर मेंशन करते थे हम लोग, राइट। तो अगर हम लोग five raise to power three mention करेंगे तो five into five into five one twenty five आ जाएगा, और डायरेक्टली मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें जस्ट फिफ्टीन मिलेगा। यहाँ पे फाइव लिखा हुआ गलत है, फिफ्टीन मिल जाएगा हमें, राइट। तो Exponentiation Operator इसी के लिए यूज़ में आता है ताकि हम इसकी पावर को डिफाइन कर पाएँ। एक और तरीका भी होता है जिसके साथ हम यूज़ कर सकते हैं Math.pow, राइट, इस तरीके से। बट देखो, Math.pow यूज़ करेंगे, बाद में दो वैल्यूज़ देंगे, काफ़ी लंबा प्रोसेस है एक सिंपली <clears throat> किसी की पावर देने के लिए, तो इसलिए हम यहाँ पे डबल ऑपरेटर भी यूज़ कर सकते हैं। ECMAScript सिक्स के अंदर आ गया था। सो कुछ और एग्जाम्पल्स देखेंगे, और एक एग्जाम्पल रहेगा जो कि काफ़ी ट्रिकी रहेगा, आपको उसका आंसर गेस करना है जैसे मैं बनाऊंगा उसको, और वो इंटरव्यूज़ में पूछ भी लिया जा सकता है, राइट। सो अब स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हमारे हमको आउटपुट दिखेगी और यहाँ पे हमारा कोड लिख लेते हैं। सबसे पहले मैं एक सिंपलेस्ट एग्जाम्पल लेता हूँ, कंसोल डॉट वॉर्न करूँगा, और uh, मैं बेसिकली यहाँ पे करता हूँ थ्री इंटू फोर, राइट। और आपको दोनों में डिफरेंस भी दिखा दूंगा अगर आपको डिफरेंस देखना हो तो, राइट। uh, देखो, जब मैं ऊपर वाला प्रिंट करूँगा तो ऑब्वियसली सी बात है थ्री इंटू फोर ट्वेल्व आएगा, बट जब मैं नीचे वाला ये आ, आ, जो हमारा वोन होगा वो रन होगा तो इसका आउटपुट आना चाहिए I think forty one, because three into three into three into three चार बार होगा, राइट। सो अब हम इसको चेक करते हैं, यहाँ पे देखिए यहाँ पे बारह और एट्टी वन आ गया। तो इस तरीके से ये इसकी पावर डिफाइन करता है Exponentiation Operator. कुछ और चीज़ देख लेते हैं, इसको मैं यहाँ पे कमेंट करके रखता हूँ ताकि आपको बाद में ज़रूरत पड़े तो आप गिट से कोड उठा सकते हो। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है सारे के सारे फाइल्स का, राइट। देन लेट से कि क्या ये माइनस के साथ में भी काम करता है? बिल्कुल, अगर आप यहाँ पे माइनस, जैसे कि अगर मैं नॉर्मली अभी इसको रन करता हूँ, राइट, तो आपको यहाँ पे इसका आंसर मिल जाएगा टेन थाउजेंड, राइट। बट अगर बिकॉज इसकी इसको टेन से मल्टीप्लाई करा, फिर टेन से मल्टीप्लाई करा, फिर टेन से मल्टीप्लाई करा, अगर मैं इसको जस्ट टू से मल्टीप्लाई कर देता हूँ यहाँ पे, राइट, तो आपको दिख जाएगा इसका आंसर आ जाएगा हंड्रेड, परफेक्ट। और अगर मैं यहाँ पे माइनस टू कर देता हूँ तो स्टिल ये परफेक्टली काम करेगा और आपको आंसर देगा ये point zero point one, right. इस तरीके से आंसर इसने दे दिया आपको। सो दैट्स ग्रेट. अब मेरे पास एक uh, आपको पता चल गया कि ठीक है नॉर्मल है, इसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं है। अगर मैं यहाँ पे नान दूंगा तो क्या आएगा? NaN means not a number. अगर uh, मैं यहाँ पे इस तरीके से मेंशन करता हूँ, let's say N A N, right, NaN इस तरीके से लिखते हैं ना, नॉट अ नंबर। इसको हम यहाँ पे मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें बेसिकली एन ए एन ही देगा, और अगर इनको रिप्लेस कर देंगे आगे पीछे तो भी ये एन ए एन ही देगा। ऑल राइट, सो ये इंटरव्यू क्वेश्चन भी पूछ लिया जा सकता है, बट जो इंपॉर्टेंट इंटरव्यू क्वेश्चन रहने वाला है मैं आपसे उसका एग्जांपल मांगता हूँ। देखो अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ आपके साथ में, यहाँ पे लिखता हूँ एक छोटी छोटी वैल्यूज लिखूंगा, ज़्यादा हैवी वैल्यूज नहीं लिखूंगा। Two raise two star star three, right, that simply mean आपको मिल जाएगा यहाँ पे two into two into two, यानी कि आठ इसका आंसर आ गया, परफेक्ट। अब लेट से कि मैं यहाँ पे एक और लगा देता हूँ इस तरीके से टू, तो इसका आप आंसर कितना गेस करते हो, राइट। आ, आप चाहो तो वीडियो को पॉज करके भी कर सकते हो, बट मैं आपको बता दूंगा आप गेस किस तरीके से करोगे। आप गेस करोगे कि इनका आठ हो गया, दैट्स ऑल राइट, और आठ का और आ, फिर से इसकी रेज टू पावर टू हो जाएगी। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से काम करेगा ये, पहले two star star three, right, आठ आ गया, और बाद में यहाँ पे हमें टू पावर दे रखी है तो ये हो जाएगा eight star star eight, sorry two into two इस तरीके से, राइट, बिकॉज यहाँ पे दो दिया हुआ है यहाँ पे, राइट। तो आप यहाँ पे गेस करके चल सकते हो कि यहाँ पे सिक्सटीन आएगा, और ज़्यादा से ज़्यादा आप ये भी गेस कर सकते हो कि ठीक है एट इंटू एट भी हो जाएगा। कुछ लोग गेस कर लेंगे कि ठीक है ये सिंगल स्टार के साथ किस तरीके से काम करेगा और इस तरीके से सिक्सटी फोर आ जाएगा, बट नहीं, जो इसका एक्चुअल आंसर होने वाला है वो होने वाला है फाइव वन टू, राइट। अब इसको रन करके देखते हैं सबसे पहले हमें क्या आंसर मिलने वाला है, फाइव वन टू, ऑल राइट। तो ये किस तरीके से बना, इसका रीज़न ये था कि पहले इसने इसको रिजोल्व करा है, राइट, पहले ये रिजोल्व करेगा इसको, आप अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो इस तरीके से नाइन आ गया, और बाद में इसने नाइन की पावर को भी यूज़ करा है टू के साथ में, राइट। तो अब देखो नाइन इंटू सॉरी टू इंटू नाइन इस तरीके से, ठीक है? पहले ये इन दोनों को रिजोल्व करेगा, इसको, और बाद में इसको रिजोल्व करेगा। अगर आपको ये एक इंटरव्यू क्वेश्चन था ट्रिक आपसे पूछ लिया जा सकता है। अगर आपको थोड़ा इसको तरीके से रिजोल्व करना चाहते हो तो कुछ इस तरीके से करके देखो, तब आपको थोड़ा सा ज़्यादा क्लियर होगा आपको, राइट? पाँच सौ बारह आ रहा है तो ये इस तरीके से रिजोल्व करेगा। पहले ये इस साइड वाले को रिजोल्व करेगा, बाद में जो अपना लेफ्ट हैंड साइड वाला होता है उस पोर्शन को ये बाद में रिजोल्व करता है, राइट? सो ये चीज़ आपको स्पेसिफिकली ध्यान रखनी है। और एक चीज़ आपसे ये भी पूछ ली जा सकती है बेसिकली कि जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे डायरेक्ट सिनेरियो दे दिया था विदाउट ब्रैकेट्स लगाए इस तरीके से, राइट? तो आपको कोई ब्रैकेट लगा के भी पूछ सकता है, ठीक है। एक तो ये वाला सिनेरियो हो गया और एक यहाँ पे हो गया, आपको आंसर नहीं बताएगा, डायरेक्टली इस तरीके से कर लेगा। तो आपसे यही पूछ सकता है कि इसका आंसर क्या रहने वाला है। तो इसकी थोड़ी प्रैक्टिस कर लेना आप। आ, वैसे इसका आंसर तो सेम ही रहेगा दोनों का ही, बिकॉज हम मैंने आपको समझा दिया है कि ब्रैकेट्स इस तरीके से यूज़ होंगे, पहले ये वाला पोर्शन रिजोल्व होगा इन दोनों के अंदर और बाद में ये वाला पोर्शन रिजोल्व होगा, राइट। सो इस पे ऊपर थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेनी चाहिए इंटरव्यूज़ में जाने के लिए, क्योंकि हो सकता है वो आगे पीछे दो दिन स्टार लगा के बोल दें कि इसका आउटपुट क्या रहेगा, इसका आउटपुट क्या रहेगा। अगर हम यहाँ पे डायरेक्टली इस तरीके से मल्टीप्लाई करें तो क्या रहेगा, यहाँ पे सिंगल स्टार देंगे तो किस तरीके से रिप्लाई रहेगा। बहुत सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं। आप 20-25 मिनट प्रैक्टिस करोगे या फिर 10-5 मिनट भी प्रैक्टिस करोगे तो भी आपको ये चीज़ में अच्छे से क्लियर हो जाएगी, right. So thanks for watching this video. और कुछ कंफ्यूजन है तो मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। सारे के सारे प्रोग्राम्स को एक साथ रन कर लेते हैं। ये हमारे सबका आउटपुट आ गया है और इसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ये हमारा इंस्टाग्राम, अच्छा इसमें वीडियो में मैं इंस्टाग्राम अकाउंट देना भूल गया हूँ शायद मैं, सो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आपको। So thanks for watching this video, bye bye, take care.